सोलन में करोना की दूसरी लहर आने के कान जिला प्रशासन हाई अलर्ट पर है जिला बासियों को करोना वैक्सीन लगाने के लिए जागरूप किया जा रहा है प्रशासन द्वारा जिला में टीका महौचप मनाय जाएगा जिसके लिए प्रशासन द्वारा पूर्ण टैयारी क प्रियास किया उन्होंने कहा कि इसके शरीर पर कोई विप्रित असर नहीं पढ़ते हैं इसलिए अपने को सुरक्षित रखने के लिए करोना वैक्सीन अधी आविशक है अधिक चानकारी देते हुए उपैक चोलन केसी चमन ने कहा कि करोना की दूसरी लहर हिमाचल में प्रव करोना किसी को भी हो भी जाता है तो मैं उतना खतरनाक नहीं होता इसलिए करोना को असर कम करने के लिए वैक्सीन अधी आविशक है उन्होंने सभी से आग्रे किया कि जो भी नाग्रिक 45 वर्ष से उपर की उमर का है मैं तुरन वैक्सीन लगवाई मेरा सबी लोगों से ये आग रहे है जो 45 प्लस के आदमी है सब के सब इंजेक्शन लगाएं वैक्सीनेशन करवाएं और इसके दोनों डोज को लगवाएं क्यूंकि इससे जो कोरोना की जो सेकिंड लहर जो बहुत घातक है बहुत तेजी से संकामन हो रहा है इसमें कम से कम में एक बात बहुत सुनिश्चित है जिलों ने वैक्सीन लगाई है उनके पर उनको घातक परिदाम नहीं आएंगे और दूसरा यही जो 45 प्लस के लोग है जो अभी हमारा टीका मोस अब परसों से शुरू है हमारे सो वैक्सिनेशन साइट पूरे जिले में है सबी लोगों से आग रहे हैं कि वहाँ पर नजदी की वैक्सिनेशन साइट में जाके टिक अपना टिका करण करवाएं जब यह 45 प्लस के लोग ही पूरे सचुरेट हो जाए तब ही आगे वारे दूसरे दोगों को मौका मिलेगा तो मेरा यह है कि एक दो आप खुदी और सुरक्षित रह करेंगे और टिका करने एक और यह वैक्सिन जो आई है जो पिछल साल नहीं थी यह आप जरूर लगवाएं इसके बावजूर भी जिसने टिका लगवाया है वो सोशल डिस्टेंसिंग हैंड हाईजीन और वास्क का लगातार प्रयों जारी रखें यह देखा गया है कि मास् पहना है वो संक्रमंट से बचे हैं जब भी बहार आप निकलोगे लगातार माक्स जैसे हमने लगाया है उस डंक से पुरा नाक्स देखें ठोच से कवर रखें तो आप संक्रमंट से हमेशा बचे रहेंगे पचास हजार के करीव वैक्सिलेट हो गए हैं हंट लाइन वरकर् और हैल्थ केर वरकर्ज भी सारे लगवक वैक्सिलेशन हो गी है और कुर्वना के हमारी जो वैक्सिलेशन की जो रफतार है हर रोज लगवक साड़े चार हजार के रोगों को वैक्सिन पूरे जिले में लग रही है